Hello students, welcome once again. आज की हमारी जो वीडियो रहेगी बहुत ही इंटरेस्टिंग रहेगी और इस वीडियो में हम ऐसा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डिस्कस करेंगे जो हर एक बार एग्जाम में हंड्रेड परसेंट रिपीटेडली आता रहता है। तो आइए स्टार्ट करते हैं। Quadratic equation बेस्ड एक क्वेश्चन रहेगा। देखिए क्वेश्चन ऑलरेडी लिखा हुआ है, determine the set of value of k for which the given following quadratic equation has real roots. तो ये nature of roots based question है। ओके, तो ये जो क्वेश्चन है हमारा quadratic equation बेस्ड रहता है और quadratic equation में ये ऐसा क्वेश्चन है, इसमें पूछा जाता है आपसे एक quadratic equation दे दी जाएगी और वहाँ से आपको k की वैल्यू फाइंड आउट करनी होती है, that find the value of k if the roots are real, roots are equal, roots are real and distinct roots, ऐसा आपको दिया जाएगा कंडीशन। तो उस केस में आपको कैसे ये सोल्व करना होता है वो आप लोगों को मैं बताऊंगा। सबसे पहले आप लोग ये जो quadratic equation दी हुई होती है इसको यहाँ पे लिख लेंगे, ठीक है। लिखने के बाद अब आप लोगों को पता है कि ये nature of roots find out करने के लिए हमें इसका डिस्क्रिमिनेंट फाइंड आउट करना होता है। तो डिस्क्रिमिनेंट का मतलब आप सभी लोगों को पता है, discriminant is denoted by D and it is and the formula of discriminant is b square minus four a c, ठीक है। और जो बी ए और सी जो है ये रहेंगे इनके कोफिशिएंट्स। तो यहाँ पे जब कंपैरिजन हम यहाँ पे करके लिखेंगे तो ए इक्वल्स टू वन रहेगा, बी इक्वल्स टू रहेगा minus k coefficient of x और सी रहने वाला है आपके पास नाइन। अब ये सारी वैल्यूज पुट करके हम यहाँ पे डिस्क्रिमिनेंट फाइंड आउट कर लेंगे। तो discriminant will be equals to b square means minus k square then minus four into a into c. इसको जब सोल्व करेंगे तो हमारे पास आएगा k square minus thirty six. अब जो आएगी बात वो ये है कि कंडीशन क्या दी हुई है। देखिए quadratic equation जो ये हैं, ये दोनों इक्वेशन, इनमें रियल रूट्स होंगे। तो रियल रूट्स के लिए क्या कंडीशन रहती है? देखिए तीन कंडीशन आप लोगों के लिए रहती है। तीन कंडीशन कौन सी? रियल और डिस्टिंक्ट जो रूट्स रूट्स रहेंगे, रियल एंड जो डिस्टिंक्ट रूट रहते हैं, तो उसके लिए हमारा रहता है डिस्क्रिमिनेंट ग्रेटर देन जीरो। और रियल एंड इक्वल रूट्स रहेंगे उसके लिए रहता है इक्वल टू जीरो। और जो अनरियल और जो इमेजिनरी रूट्स रहते हैं, जो अनरियल और जो इमेजिनरी रूट्स रहते हैं उनके लिए रहता है d is less than zero. तो यहाँ पे देखिए रियल रूट्स का है, हमें हमें डिस्टिंक्ट और इक्वल रूट्स के लिए नहीं कहा हुआ है, तो ग्रेटर देन और इक्वल टू दोनों यहाँ पे केस लेना पड़ेगा हमें। तो यहाँ पे हमें क्या लिखना पड़ेगा, क्योंकि because roots are real so discriminant must be greater than equal to zero. अब discriminant greater than equal to zero इसका मतलब क्या होगा कि d k square replace the value of discriminant by k square minus thirty six greater than equal to zero. तो यहाँ पे इसको सोल्व करेंगे। देखिए कैसे करेंगे, पहले तो थर्टी सिक्स है, इस वैल्यूज को हम राइट साइड में लेंगे, means adding thirty six to both sides, so k square is greater than equal to thirty six. जब इसको आप सोल्व करेंगे तो क्या आएगा, देखिए अब यहाँ पे जब थर्टी सिक्स को आप लिखेंगे तो अकेला प्लस सिक्स नहीं लिखना आपको।
बहुत ही अच्छा कॉन्सेप्ट रहेगा इसमें। अब इसको कैसे सोल्व करेंगे देखिए, ये हम लिखेंगे k square greater than equal to, ये जो थर्टी सिक्स है इसको आप सिक्स स्क्वायर नहीं लिख सकते हैं। देखिए कोई भी जब नंबर है ये प्लस सिक्स का स्क्वायर है, ये ज़रूरी तो नहीं है थर्टी सिक्स, क्योंकि माइनस सिक्स का भी स्क्वायर हो सकता है थर्टी सिक्स। तो हमें यहाँ पे रिप्लेस किसको किससे करना पड़ेगा, थर्टी सिक्स की जगह हम लिख सकते हैं प्लस माइनस सिक्स का स्क्वायर, ठीक है। तो ये तो कॉन्सेप्ट यहाँ पे बना एक कि थर्टी सिक्स का मतलब है प्लस माइनस सिक्स का स्क्वायर। अब इसको कैसे सोल्व करेंगे, ये देखिए, इसको सोल्व करेंगे तो आपको ध्यान रखना है कि जो प्लस वाली वैल्यू रहेगी उसमें जो बीच का inequality sign है वो चेंज नहीं होता है, और जो माइनस वाली जो वैल्यू रहेगी उसमें साइन चेंज हो जाता है। क्यों चेंज होता है वो अभी आप लोगों को बता रहा हूँ मैं। So k must be greater than equal to six और k less than equal to minus six, ये दोनों इसके आंसर आ जाएंगे के की वैल्यूज। अब मान लीजिए कि ये जो वैल्यू आई हमारे पास, इसको हम नंबर लाइन में रिप्रेजेंट करते हैं। तो नंबर लाइन में क्या होगा देखिए, इस साइड में रहेगा प्लस सिक्स और इस साइड में रहेगा माइनस सिक्स, ठीक है। तो फर्स्ट रहेगा k is greater than equal to six, तो इसका मतलब क्या होगा, ग्रेटर वैल्यूज जो रहेंगे सिक्स के राइट साइड में रहने वाली है, और k is less than minus six मतलब ये वैल्यूज लेफ्ट साइड में रहने वाली है, ठीक है। तो ये सारी वैल्यूज इसको सेटिस्फाई करती हैं या नहीं वो आप एक बार पुट करके देख लेंगे। देखिए माइनस सिक्स से इस साइड वाली वैल्यू कौन सी रहेंगे, minus seven. So minus seven जब इसमें पुट करेंगे हम यहाँ पे इस इसमें तो माइनस सेवन पुट करेंगे, देखिए सेवन का स्क्वायर करेंगे तो forty nine and forty nine is greater than equal to thirty six, तो ग्रेटर देन होगा। अगर मान लीजिए आप यहाँ भी कर देते k greater than equal to minus six, okay, अब इस केस में क्या हो जाता है, ये वैल्यूज होता हो जाती ग्रेटर देन इक्वल टू मतलब इस साइड वाली वैल्यू, और इस साइड में अगर माइनस फाइव माइनस फोर ये वैल्यू यहाँ पुट करके देखेंगे आप तो twenty five greater than thirty six, तो ये गलत हो जाएगा। इस केस में हम इसलिए इसका साइन चेंज करते हैं। अब आप लोगों को समझ आ गया होगा कि हम इसका साइन चेंज क्यों करते हैं। अब ज़्यादा जो पूरा कॉन्सेप्ट है इस पे इनइक्वलिटी पे वो आप इलेवेंथ क्लास में पढ़ेंगे, ट्वेल्थ में पढ़ेंगे। मॉड्यूलस होता है उसमें रहेगा कि स्क्वायर की जो वैल्यू रहेगी, स्क्वायर का जब मॉड्यूलस फाइंड आउट करते हैं उसकी इनइक्वलिटी सोल्व करते हैं तो हम माइनस वाली वैल्यू का जो साइन रहेगा ये चेंज हो जाता है, ठीक है। तो ये था इसमें साइन चेंज होने का कॉन्सेप्ट और के की वैल्यू फाइंड आउट करने का। तो आई होप कि आप लोगों को समझ आया होगा ये फर्स्ट। अब सेकंड पार्ट देखिए, two x square plus k x plus two. तो सेकंड पार्ट हमारे पास क्या है, two x square plus k x plus two equals to zero. Two x square plus k x plus two equals to zero हमारे पास इक्वेशन। अब यहाँ भी हमें वही रियल रूट्स फाइंड आउट करने हैं। अब, अब यहाँ भी हमारे पास है कि रियल रूट्स हैं और के की वैल्यू फाइंड आउट करनी है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल डिस्क्रिमिनेंट हमें फाइंड आउट करना पड़ेगा। For finding out discriminant we have to find out the value of A B C. तो यहाँ पे ए की वैल्यू होगी, ये होगा ए, ये होगा बी और ये होगा सी। तो discriminant equals to b, b square means k square minus four into a into c. Okay, so k square minus sixteen ये आएगा हमारे पास value of discriminant. As Roots are real, as roots are real, तो रियल रूट्स के लिए क्या होगा, discriminant must be greater than equal to zero. So k square minus sixteen greater than equal to zero. अब हमारे पास एडिंग बोथ साइड सिक्सटीन, तो हमारे पास क्या आ जाएगा, k square greater than equal to sixteen, then k square greater than equal to plus minus four, replace sixteen by plus minus four, इसका स्क्वायर करेंगे। अब देखिए इसको जब सोल्व करेंगे तो आप जैसे हमने फर्स्ट पार्ट में सोल्व किया था वैसे इसको सोल्व करेंगे। जो प्लस वाली वैल्यू रहेगी that will be the greater than equal to four, therefore k greater than equal to four और k less than equal to minus four. ये साइन माइनस वाले केस में हमेशा चेंज करेंगे क्वाड्रेटिक के केस में, ठीक है। मॉड्यूलस और इनइक्वलिटी का ये फंक्शन होता है, ये रूल आप लोगों को पता होना चाहिए, गलती नहीं होनी चाहिए, ठीक है। तो ये दोनों क्वेश्चन, दोनों पार्ट हमने यहाँ पे डिस्कस कर लिया। तो लास्ट में जो कॉन्सेप्ट बताया मैंने ये, ये आप लोगों को भी समझ आया होगा। नंबर लाइन में रिप्रेजेंट करके मैंने आप लोगों को दिखा दिया कि क्यों यहाँ पे साइन चेंज होता है। तो ऐसे आप कर लेंगे। तो यहाँ पे मैंने आप लोगों को बता दिया है ये कॉन्सेप्ट दोनों क्वेश्चंस का। सो आई होप कि आप लोगों को ये अच्छे लगे होंगे क्वेश्चंस। और एक बात लास्ट में एक दोबारा बता देता हूँ कि इसमें से हंड्रेड परसेंट क्वेश्चन हर एक बार रिपीटेडली आता है, तो अच्छे से कर लेंगे ऐसे क्वेश्चन। Nature of roots से एक ना एक नंबर या दो नंबर से क्वेश्चन पूछा ही जाना है। तो इस वीडियो में इतना ही। I hope you like the video. So see you in the next video with some important, uh, and interesting questions.